दर्शकों, Ukraine के ओडेसा शहर की नेशनल मेडिकल यूनिवर्सिटी से MBBS की छात्रा रही बिधूना की बेटी शिवानी चौहान भी आदर्श नगर स्थित अपने घर पर पहुंच चुकी है, जहां उनका माल्यार्पण कर स्वागत किया गया। घर पहुंचने के बाद उन्होंने बताया कि पहली बार इस तरह की बम और गोलीबारी देख दहशत में समय गुजारा है। बॉर्डर पार करते समय यूक्रेनी सैनिकों की बदतमीजी और मारपीट की भी शिकार हुई। उन्होंने बताया कि भारत सरकार के प्रयास से वो बचकर घर वापस आ गई। रूस Ukraine के बीच 24 फरवरी को जंग शुरू हुई थी। इस दौरान रूस ने सबसे पहले ओडेसा शहर पर ही हवाई हमला किया था। हवाई हमले के दौरान ओडेसा के मेडिकल यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में मौजूद शिवानी समेत सभी छात्र दहशत में आ गए थे। तो परिजनों में खुशी का माहौल देख सकते हैं आप। औरैया से भारत की बेटी शिवानी चौहान वापस लौट आई हैं। आपको बता दें कि वो ओडिया मेडिकल यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी, जहां पर जब रूस ने हमला शुरू किया था, रूस ने जब अपना मिलिट्री ऑपरेशन शुरू किया था, तो सबसे पहले जो हमला किया गया था वो ओडिया शहर पर ही किया गया था। तो ऐसे में वहां पर पढ़ाई कर रही शिवानी अब अपने वतन वापस लौट आई हैं और अपने वतन uttar pradesh के औरैया में अब वो घर पहुंच गई हैं, जहां घर वालों के बीच खुशी का माहौल देखने को मिला। घर वालों ने उनका माल्यार्पण किया और साथ ही साथ उन्हें मिठाई भी खिलाई गई और स्वागत किया। इस बीच शिवानी चौहान ने बताया कि वहां पर काफी बुरा माहौल है, काफी दहशत भरा माहौल है। बॉर्डर पार करते समय यूक्रेनी सैनिकों की बदतमीजी और मारपीट का भी उन्हें सामना करना पड़ा। उन्होंने बताया कि भारत सरकार के प्रयास से वो घर वापस आ सकी हैं और उन्होंने भारत सरकार का धन्यवाद भी प्रेषित किया है। रूस Ukraine के बीच 24 फरवरी को जंग शुरू हुई थी और सबसे पहले ओडेसा शहर पर ही हवाई हमले किए गए थे और शिवानी ओडेसा शहर में ही पढ़ाई कर रही थी।
Now I I am feel safe. मतलब हमको 24 में कुछ कुछ मतलब बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे उड़ीसा में, बट uh, मतलब मतलब स्टार्ट हो गया था 24 को, बट 25 को बहुत ज़्यादा मतलब सीवियर सिचुएशन हो गई थी और मतलब हमको बंकर वगैरह में भी जाने के लिए बोल रहे थे, तो हमने सोचा कि हमें यहाँ से निकल लेना चाहिए क्योंकि हम यहाँ पे फंस जाएंगे। तो हम उड़ीसा से निकल लिए। तो हमने मतलब एक बस किया, बस बस में मतलब तीस तीस मतलब ट्वेंटी टू थर्टी स्टूडेंट्स बैठे और आगे मतलब बस के फ्रंट पे हमने इंडियन फ्लैग लगा लिया था। तो मतलब हम जा रहे थे तो हमको लोग मतलब देख भी कभी कभी देख मतलब रोक रहे थे और बोल रहे थे, मतलब देख रहे थे और जस्ट मतलब फ्लैग देख के भी बोल रहे थे कि निकल जाओ।